और अब बात एक उस गैंग की जिसकी शातिराना वारदातों ने जयपुर पुलिस की नींद उड़ा दी थी। एक ही रात में दर्जनों दुकानों को इन बदमाशों ने अपना निशाना बनाया था। वारदात की cctv footage भी सामने आई थी, लेकिन पुलिस को आरोपियों का कोई सुराग नहीं मिल रहा था। आखिर कड़ी मशक्कत के बाद जब पुलिस ने आरोपियों तक पहुंची और उन्हें गिरफ्तार किया गया तो खुले वारदातों के दूसरे राज भी। रिपोर्ट जयपुर से। एक ही रात में एक साथ दर्जन भर दुकानों में लगातार हो रही चोरी की वारदातें जयपुर पुलिस के लिए सिरदर्द बन गई थी। पिछले तीन महीने में करीब सौ दुकानों में चोरी करने वाले बदमाश आखिर अब पुलिस के हत्थे चढ़ गए। सामने आया है कि आरोपी एक ही गैंग के सदस्य हैं। गैंग में कुल छह सदस्यों के शामिल होने की जानकारी मिली है। चोरी की दो बाइक पर सवार होकर ये बदमाश रात दो बजे से सुबह साढ़े चार बजे के बीच चोरी की घटनाओं को अंजाम देते थे। एक एक मोटरसाइकिल पर तीन तीन बदमाश सवार होते थे। वारदात के दौरान ये आरोपी चेहरे पर स्कार्फ बांधे रखते थे। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में रामलाल बावरिया, निर्मल बावरिया, बल्ला बावरिया और किशन बावरिया शामिल हैं। आरोपियों को चोरी की मोटरसाइकिल के साथ गिरफ्तार किए जाने के बाद cctv footage से मिलान किया तो इनका हुलिया हूबहू पाया गया, जिसके बाद इन्हें गिरफ्तार किया गया।
हाँ देखिए, लगातार कुछ रात में शटर तोड़ करके वारदात करने की जो एक लगातार कई दिनों तक वारदातें हो रही थी, उसको लेकर के टीम बनाई गई थी अलग अलग थानों को मिला करके, जिसमें कि प्रताप नगर थाना हो गया, सांगानेर थाना हो गया, जवाहर नगर हो गया। जिन थाना क्षेत्रों में ज़्यादा वारदात हुई उन थाना क्षेत्रों के लोगों को मिला करके टीमें बनाई गई, जो कि एडिशनल एस पी साहब हमारे, उनके नेतृत्व में इन टीमों ने अपना लंबा लंबे समय से प्रयास किया और चार बाबरिया गैंग के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है।
ये आरोपी एक ही झटके में किसी भी दुकान का शटर आसानी से तोड़कर उसे ऊंचा कर देते थे। जिस शटर में सेंटर लॉक नहीं होता था उस शटर को उठाने में महज दस सेकंड का वक्त लगता था। जनवरी के पहले सप्ताह में श्यामनगर थाना इलाके में एक के बाद एक नौ दुकानों में इन लोगों ने चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया था। चार दुकानों में लगे सीसीटीवी कैमरे में इनकी करतूत भी कैद हुई थी, जिनमें इनके चेहरे साफ नजर आ रहे थे। इसके बाद इन्हीं बदमाशों ने मुहाना इलाके के रामपुरा रोड पर एक साथ सात दुकानों में चोरी की।
इसके बाद इन्हीं बदमाशों ने मुहाना इलाके के रामपुरा रोड पर एक साथ सात दुकानों में चोरी की। साथ ही शिप्रापथ, मुरलीपुरा, मालवीय नगर, जवाहर सर्किल, सांगानेर, महेश नगर और जवाहर नगर इलाके में भी इसी तरह एक साथ कई दुकानों को निशाना बनाया था। जवाहर नगर और सांगानेर में भी इन आरोपियों के चेहरे सी सी टी वी footage में कैद हो गए थे। पुलिस के मुताबिक ये बदमाश मुख्य मार्गों पर खड़े वाहनों से डीजल और पेट्रोल भी चोरी करते थे। एक रात में दो सौ से तीन सौ लीटर तक डीजल और पेट्रोल चोरी करने की वारदातें भी इन आरोपियों ने कबूल की है।
देखिए, एक तो हमारे पास में कुछ फुटेज आ गई, सी सी टी वी कैमराज ने भी इसमें हेल्प की, जिससे कि हमें इनका हुलिया पता चल गया। हालांकि ये हमेशा अपना चेहरा ढक के रखते थे, पर हुलिया पता चल गया। इसके अलावा इनकी ट्रैकिंग की गई, जो हमारे मुखबिर हैं उनसे बात की गई, तो उसके आधार पर इन लोगों के बारे में जानकारियाँ हुई। फिर हमने डिटेल्स निकाले इनके और फिर हमारे आइडेंटिफाई होने के बाद में तब इनको फॉलो करना शुरू किया गया।
गिरफ्तार आरोपियों ने चोरी के साथ लूट, चैन स्नेचिंग की वारदातें भी की है। लूट के एक प्रकरण में आरोपी बल्ला बावरिया तीन साल की सजा भी भुगत चुका है, लेकिन फिर जेल से बाहर आने के बाद वारदातें करने लगा। बहरहाल अब जयपुर पुलिस इन सभी से गहन पूछताछ में जुटी है। जयपुर से राम स्वरूप की रिपोर्ट।